बच्चों, मैं आपकी Rajni मैम। बच्चों, आज हम sociology में चैप्टर थ्री का पार्ट थर्ड पढ़ेंगे। वर्तमान समय में जाति व्यवस्था में परिवर्तन के कारण। ठीक है बच्चों, वर्तमान युग में जाति व्यवस्था ने में अनेक परिवर्तन हुए हैं। जाति व्यवस्था में हुए इन परिवर्तनों के लिए उत्तरदायी प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। ठीक है, इनमें सबसे पहले आता है बच्चों वर्तमान आर्थिक परिवर्तन। जैसे कि आप सभी जानते हैं, अंग्रेजी साम्राज्य की स्थापना के पश्चात भारत की आर्थिक स्थिति में क्रांतिकारी परिवर्तन होने शुरू हुए। ये ठीक है, क्रांतिकारी चेंजेस हुए थे। अंग्रेजों से पूर्व भारत के गांव जो थे आर्थिक दृष्टि से पूर्णतः आत्मनिर्भर थे, यानी वे आर्थिक रूप से सेल्फ डिपेंडेंट थे। गांव के निवासियों के निश्चित व्यवसाय थे। जैसे कि मैंने आपको बताया था, पहले जो है जातियों के अनुसार व्यवसाय बटे हुए थे, तो जो गांव में रहने वाले निवासी थे उनके व्यवसाय भी निश्चित थे। ठीक है बच्चों, अंग्रेजों ने अनेक प्रकार के नवीन व्यवसायों को जन्म दिया। औद्योगिकरण के कारण घरेलू उद्योग धंधे जो है नष्ट हो गए तथा नवीन व्यवसायों का जन्म हुआ, यानी कि नए व्यवसाय जो है शुरू होने लगे। अनेक ग्रामीण गांव छोड़कर नगरों में जाकर बस गए, क्योंकि उनके जो उद्योग धंधे थे वो नए व्यवसाय शुरू होने के कारण धीरे धीरे समाप्त होने लगे थे, तो वो भी वो लोग भी जो है नगरों में जाने लगे थे, शहरों की तरफ जाने लगे। इस प्रकार व्यवसायों में अनेकता के कारण ग्रामवासियों ने अपने परंपरागत व्यवसायों को त्याग कर जो है त्यागना शुरू कर दिया और जाति व्यवस्था के स्वरूप में इन सब चीज़ों से अंतर आने लगा। ठीक है, जाति व्यवस्था में जो है का जो स्वरूप था पहले वो वो सब चीज़ें अब चेंज होने लगी। क्यों? क्योंकि जो परंपरा चली आ रही थी व्यवसाय की पीढ़ी दर पीढ़ी आप कह सकते हैं, तो वो भी सब चेंज होने लगे थे आर्थिक परिवर्तन के कारण। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा औद्योगिकरण। ठीक है, औद्योगिकरण ने जाति व्यवस्था पर गहरा आघात लगाया, यानी गहरी चोट पहुंचाई। कारखानों में बिना किसी भेदभाव के ब्राह्मण और शूद्र साथ साथ काम करने लगे। ठीक है, किसके कारण? औद्योगिकरण के कारण। विभिन्न जाति के श्रमिकों में एकता की भावना उत्पन्न होने लगी और वे बिना किसी भेदभाव के विभिन्न आंदोलनों में कंधे से कंधा मिलाकर भाग लेने लगे। क्यों करने लगे बच्चों ऐसा वो? क्योंकि औद्योगिकरण का विकास हो चुका था और जो है आप कह सकते हैं इस प्रकार की एकता की भावना नहीं, विभिन्न जातियों में जो है दूरी, जो आपसी दूरी थी वो कम कर दी थी तथा जो जाति वगैरह के जो बंधन जो चले आ रहे थे, वो भी सब थोड़े थोड़े चेंज होने लगे, उनमें भी जो है परिवर्तन शुरू हो गए। थर्ड पॉइंट है हमारा पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव। जब भारतवासी पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव में आए, यानी कि इंडियन जो है जब अंग्रेज़ हमारे यहाँ आए तो वो भी उनके संपर्क में आए, ठीक है? तो उन्हें ज्ञात हुआ कि नहीं इंडियंस को, भारतीयों को, कि पाश्चात्य समाज में किसी प्रकार की न तो असमानता है और न ही आर्थिक भेदभाव, ठीक है? इस व्यवस्था का प्रभाव अनेक भारतवासियों पर पड़ा। अतः उन्होंने क्या किया? उन्होंने जाति व्यवस्था के विरुद्ध अभियान छेड़ दिया, ठीक है? अभियान किस लिए छेड़ दिया कि जो जाति व्यवस्था की परंपराएँ चली आ रही थी, उनको जो है एक तरह से ख़त्म किया जाना चाहिए, ठीक है? और आपने सुना भी होगा, आपने पढ़ा भी होगा कि बहुत सारे समाज सुधारक हुए हमारे, जैसे कि राजा राम मोहन राय जी थे और महात्मा गांधी जी भी महान पुरुष रहे जिनके उत्कृष्ट उदाहरण हमारे सामने आते रहे हैं। इन लोगों ने क्या किया, जाति पाति के जो बंधन थे उनके विरुद्ध जो है बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई और जो इस प्रकार के भेद चल, भेदभाव जो चले आ रहे थे उनको जो है समाप्त करने का पूरा प्रयास किया, ठीक है। फोर्थ पॉइंट है हमारा शिक्षा का प्रसार, ठीक है बच्चों। भारतीय समाज में शिक्षा के प्रसार ने व्यक्ति के दृष्टिकोणों को विस्तृत किया। विस्तृत यानी बहुत ज़्यादा विशाल मतलब क्षेत्र उसका बढ़ा दिया। किसका? शिक्षा का। तथा जातिगत जो संकीर्णता जो चली आ रही थी संकीर्णताएँ, उन संकीर्णताओं को कम किया है। शिक्षा के प्रसार ने सामाजिक स्तरीकरण, जो समाज का जो एक स्तरीकरण की जो स्वरूप बन गया था, उसके आधारों में भी परिवर्तन हुआ तथा जाति व्यवस्था का स्वरूप परिवर्तित हुआ, ठीक है। इससे अर्थ है कि जो समाज में जाति व्यवस्था के जो स्वरूप हम कह सकते हैं कि वो चेंज हुए हैं, वो उसका पर्याप्त श्रेय जो है हम शिक्षा को दे सकते हैं, है नहीं? क्योंकि शिक्षा के प्रसार प्रसार के कारण ही ये सब चेंजेस हुए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा नगरीकरण। नगरों में घनी आबादी के कारण, ठीक है, क्योंकि नगरों में घनी आबादी होती है, इसी के कारण आ, किसी को यह भी ज्ञात नहीं रहता कि कौन किस जाति का है। साथ ही अपने अपने कार्यों में व्यस्त होने के कारण कोई किसी के अधिक संपर्क में नहीं आता। जैसे कि आप देखते होंगे कि जो नगरों में और शहरों में लोग रहने वाले लोग हैं, वो इतने बिजी होते हैं अपने वर्क में कि उन्हें पता ही नहीं होता, ना टाइम ही नहीं होता उनके पास कि कौन अमुक व्यक्ति किस जाति का है या किस जाति का नहीं। और आपने देखा भी होगा कि कई बार जो है अनेक जाति के लोग जो है हम हम एक ही होटल में बैठ करके भोजन कर दे, कर लेते हैं, ठीक है। किसी को इस बात की परवाह ही नहीं होती कि कौन किस जाति का बंधन तोड़ रहा है या कौन किस जाति का है, ठीक है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो नगरीय क्षेत्रों में जाति पाति के बंधनों को जो बनाए रखना है बिल्कुल भी संभव नहीं है। अगला पॉइंट आता है हमारे विज्ञान का प्रभाव, ठीक है। वैज्ञानिक अनुसंधानों ने भी बच्चों जाति व्यवस्था को पर्याप्त ठेस पहुंचाई या ठेस लगाई। जो वैज्ञानिक साइंस के जो एक्सपेरिमेंट होते रहते हैं उन्होंने भी काफ़ी जो है इस चीज़ को चेंज किया, क्योंकि वर्तमान वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध कर दिया है कि समस्त व्यक्तियों में एक सा रक्त है, अतः जाति पाति का भेदभाव जो है एक तरह से कृत्रिम है, ठीक है, नेचुरल नहीं है, वो आर्टिफिशियल है, ठीक है। और जो हमारे समाजशास्त्री भी हुए हैं विद्वान वेबलन, उनके अनुसार जो उन्होंने कहा है कि तकनीक को सामाजिक परिवर्तन का प्रमुख कारण माना जा, माना है उन्होंने, और जाति व्यवस्था में जो तकनीकी विकास ने परिवर्तन की प्रक्रिया जो है बहुत ज़्यादा तेज़ कर दी है, बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है। नेक्स्ट पॉइंट आता है यातायात के साधनों का विकास। यातायात के साधनों ने जाति व्यवस्था के जो विघटन में पर्याप्त योगदान दिया। विघटन यानी इसको एक तरह से तोड़ने में, खत्म करने में पूरा अपना सहयोग दिया, योगदान किया, क्योंकि आवागमन के साधनों ने लोगों के लिए देश विदेश जाने की सुविधाओं का जो है विकास किया। जिन लोगों को जहाँ स्थायी काम मिल गया वे वहीं स्थायी रूप से बस गए और जाति बंधन जो है वो ढीले पड़ने लगे, ठीक है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो भौगोलिक एवं सामाजिक गतिशीलता की वृद्धि हुई किसके कारण? यातायात के साधनों के कारण। उसके कारण भी जो विभिन्न जातियों के लोगों में जो है परस्पर अधिक संपर्क हुआ और जो है उनमें क्या हुआ कि उन लोगों ने आपसी जो है संपर्क के द्वारा बच्चों, ठीक है, जो संपर्क आपसी संपर्क हुए, एक स्थान से दूसरे स्थान पर वो गए यातायात द्वारा, तो उन लोगों में जो है इस चीज़ों का धीरे धीरे ये जाति बंधन जो है वो आप कह सकते हैं बहुत ज़्यादा ढीले पड़ गए या कमज़ोर पड़ने लगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा नवीन शासन प्रणाली।
अंग्रेज़ों ने अपने शासन में किसी भी प्रकार के जाति भेद भेद जो है भेदभाव को स्थान नहीं दिया। कानून की दृष्टि में सबको समान माना गया, ठीक है। इस प्रकार उच्च जातियों का कोई महत्व नहीं रहा। छोटी छोटी जातियों के लोग योग्यता के आधार पर ऊँचे ऊँचे पदों पर पहुँचने लगे। ब्रिटिश शासकों ने जाति निर्योग्यता हटाने के लिए कुछ कानून भी बनाए, ठीक है। किसने? ब्रिटिश शासकों ने जो क्या किया है कि जो जो नवीन शासन प्रणाली जो अपनाई गई थी या प्रारंभ हुई थी, उनमें जो है कुछ कानून बनाए गए कि जो जातिवादी के जो ये जो प्रथा चली आ रही थी, इन सब चीज़ों को वो विरोध करते थे, उनको ख़त्म करने के लिए उनके साथ नई शासन प्रणाली में जो है विशेष कदम उठाए गए, हम कह सकते हैं, ठीक है। और मैं बता दूँ आपको बच्चों, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात जो है, जो छुआछूत की भावना चली आ रही थी उससे पहले तो हमें जब स्वतंत्रता प्राप्ति हुई उसके पश्चात छुआछूत जैसी और जातिवाद जैसी जो आप सामाजिक कलंक कह सकते हैं, इन सबको समाप्त करने के लिए इस नवीन शासन प्रणाली ने बहुत अधिक जो है ठोस कदम उठाए थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा ईसाई प्रचारक। अंग्रेजी शासन काल में ईसाई मिशनरियों को भारत में धर्म प्रचार की पूरी छूट थी, यानी वे लोग अपने धर्म का पूरी तरह से, पूरी आज़ादी से जो है प्रचार प्रसार कर सकते थे। ईसाई मिशनरियों ने निम्न जातियों के हिंदुओं को ईसाई बनाकर जाति विघटन में विशेष योगदान दिया, ठीक है। उन्होंने क्या किया बच्चों, जो निम्न जाति के लोग थे या शूद्र कह सकते हैं आप, शूद्रों के साथ और निम्न जाति के लोगों के साथ उन्होंने समानता का व्यवहार करते हुए उन्हें जो है धन और पद का लालच देते हुए उन्हें ईसाई बनाया या ईसाई धर्म को अपनाने के लिए आग्रह किया, क्योंकि और वो लोग हो भी जाते थे, बन भी जाते थे ईसाई, क्योंकि उन्होंने देखा, निम्न जाति के व्यक्तियों ने देखा कि ईसाइयों में जो है जाति व्यवस्था जैसी ऊंच नीच नहीं थी, ठीक है। इसलिए बहुत से निम्न जाति के व्यक्ति उस, उस ईसाई समाज के सदस्य, ईसाई धर्म के जो है सदस्य बन जाते थे। नेक्स्ट पॉइंट है समाज सॉरी सुधारवादी आंदोलन। राजा राम मोहन राय प्रथम भारतीय थे जिन्होंने जाति व्यवस्था के दोषों को समझा तथा उसके विरुद्ध आवाज़ उठाई। उन्होंने ब्रह्म समाज के सिद्धांतों और कार्यक्रमों में जाति व्यवस्था को कोई स्थान नहीं दिया, ठीक है। किसमें? ब्रह्म समाज के जो सिद्धांत थे और जो कार्यक्रम चलते थे ब्रह्म समाज के, उनमें जाति व्यवस्था को कोई स्थान नहीं दिया। और देवेंद्र नाथ टैगोर तथा केशव चंद्र जी भी जो थे, उन्होंने भी जाति प्रथा के विरुद्ध आंदोलन किए।
ठीक है? और जो हमारे गांधी जी हुए, हमारे बापूजी, उन्होंने भी कांग्रेस का नेतृत्व करते हुए, ठीक है, अपने जीवन के, अपने जीवन के अंतिम दिनों में जाति व्यवस्था के विरुद्ध जो है, काफ़ी संघर्ष किया था। ठीक है? नेक्स्ट पॉइंट आता है राष्ट्रीय आंदोलन। स्वतंत्र पश्चात प्राप्ति के लिए जो स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी उस चीज़ के लिए देश में राष्ट्रीय आंदोलन चलाया गया। ठीक है? इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य भारतीय सत्ता को समाप्त करना था। ठीक है? यानी भारतीयों को यहाँ से भगाना था। राष्ट्रीय, राष्ट्रीयता का जो जोश था, उसने जाति व्यवस्था के बंधनों को काफ़ी ढीला कर दिया। ठीक है? जो एक जोश आता है हमें, जब मान लीजिए हमें कोई काम करना है देश के प्रति या राष्ट्रीय, अपनी राष्ट्रीयता के प्रति तो वो चीज़ लोगों में आ गई थी और विभिन्न जातियों के लोगों ने बिना किसी भेदभाव के समान रूप से राष्ट्रीय आंदोलनों में भाग लिया। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा भौतिकवादी प्रवृत्तियाँ। ठीक है, वर्तमान समय में धन को विशेष महत्व दिया जाता है। व्यक्ति की प्रतिष्ठा अब जन्म और जाति से नहीं होकर धन से होती है। ठीक है, ऐसा आपको देखने को मिलता होगा और आपको पता भी होगा कि ये सब चीज़ वर्तमान समय में चल रही है। ठीक है, क्योंकि वर्तमान युग में धन को विशेष महत्व दिया जाता है। व्यक्ति की प्रतिष्ठा अब जन्म और जाति से नहीं होती बच्चों, और धन से होती है बल्कि। ठीक है, आपने देखा भी होगा कि कोई ब्राह्मण निर्धनता के कारण दरिद्रता का जीवन व्यतीत कर रहा है, यानी गरीबी का जीवन व्यतीत कर रहा है। वहीं दूसरी ओर समाज में हे दृष्टि से देखे जाने वाले लोग जो निम्न जाति के थे, उनको जो है वो व्यक्ति धनवान है तो उन्हें जो समाज प्रतिष्ठा प्रदान कर रहा है। ठीक है, इस सामान्य मान्यता ने भी जाति व्यवस्था को जो है कमजोर बनाया था। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है हमारा भारतीय संविधान की मान्यताएँ। भारतीय संविधान में जातिगत भेदभाव के विरुद्ध सामाजिक समानता के सिद्धांत को अपनाया। ठीक है, उनमें के जो है, जो संविधान हमारा लिखा गया है उसमें उल्लेख किया गया है कि केवल धर्म, मूल और ये जो है वंश, लिंग और जहाँ व्यक्ति जन्म लेता है उस स्थान या इसमें किसी के आधार पर भी राज्य किसी नागरिक के प्रति भेदभाव नहीं बरतेगा या राज्य के नागरिक जो है एक दूसरे के प्रति या किसी के प्रति भी भेदभाव का व्यवहार नहीं करेगा। ठीक है, संविधान की धारा सत्रह के अनुसार जो है भारत में छुआछूत के आधार पर यदि कोई व्यक्ति किसी पर रोक टोक लगाएगा तो उसे राज्य की ओर से दंड मिलेगा। इस तरह का प्रभाव प्रावधान जो है प्रारंभ कर दिया गया था। इस इस तरह का जो प्रावधान संविधान में मिलता है देखने को। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको ये जो है टॉपिक समझ में आ गया होगा। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। धन्यवाद।